अब देखिए पता नहीं लोग क्या क्या कर रहे हैं और क्या क्या अफवा हो रही है और क्या क्या लोग बोल रहे हैं कि ये मटन भात की इस खुशी में खिलाते चल रहे हैं कई तरह के लोग संका अब्यक्त कर रहे हैं मटन भाद के नाम पर वहाँ लोगों को पीटा भी जा रहा है और कह रहा है कि जब मटन नहीं मिल रहा है तो किस-किस का मटन खिला रहे हैं कुछ लोग तो हंसी में ही कहें किसे यहां तो सहर से कुट्टे भी गाइब हो गए अब यह सब क्या बिहार का माहौल बनाना चाहते हैं बिहार को हंसी का पात्र बनाना चाहते हैं हमनों तो कहा कि इसका उचस्तर यह जाज कराईए हज्जारों हज्जार की संक्या में आप किस खुशी में खिला रहे हैं लोग को यह बात समझ में नहीं आ रही है और लोग पिटा भी रहे हैं उसका वीडियो भी वाराल हुआ है लोग देख भी रहे हैं तो इस पर तो ही है और क्या क्या लोग बोल रहे हैं कि यह मटन भात कि इस खुशी में खिलाते चल रहे हैं कई तरह के लोग संका अब्यक्त कर रहे हैं मटन भात के नाम पर वहां लोगों को पीटा भी जा रहा है और कह रहा है कि जब मटन नहीं मिल रहा है तो किस-किस का मटन खिला रहे हैं है कुछ लोग तो ह wide C meant किसे यहां तो सहर से कुट्दे भीक अब यह सब koş क्या बिहार का माहौल बनाना चाछते हैं बिहार रिंद्र को हंसी का पातर बनाना चाहते हैं हम हमनों तो कहा कि इसके उंच अस्तर यह जाज लाइए हज्जारों हज्जार की संक्या मे। आप किस खुसी में खिला रहे हैं। लोक को ये बात समझ मने आ रही है। और लोक पिता भी रहे हैं, उसका वीडियो भी वायरल हुआ हैं, जो देख भी रहे हैं। तो इस पर तो जबाब देनी चाहिए उनको और सरकार को संग्यान भी लेनी चाहिए अब देखिए पता नहीं लोग क्या क्या कर रहे हैं और क्या क्या अफवा हो रही है और क्या क्या लोग बोल रहे हैं कि ये मटन भाद की इस खुसी में खिलाते चल रहे हैं कई तरह के लोग संका अब्यक्त कर रहे हैं मटन भाद के नाम पर वहाँ लोगों को पीटा भी जा रहा है और कह रहा है कि जब मटन नहीं मिल रहा है तो किस-किस का मटन खिला रहे है कुछ लोग तो हंसी में ही कहे किसे यहां तो सहर से कुट्टे भी गाइब हो गए अब यह सब क्या बिहार का माहौल बनाना चाहते हैं बिहार को हंसी का पात्र बनाना चाहते हैं हमनों तो कहा कि इसका उचस्तर यह जाच कराई है हज्जारों हज्जार की संक्या में आप किस खुशी में खिला रहे हैं लोग को ये बात समझ में ने आ रही है और लोग पिटा भी रहे हैं उसका वीडियो भी वाइरल हुआ है लोग देख भी रहे हैं तो इस पर तो जबाब देनी चाहिए उनको और सरकार को संग्यान भी लेनी चाहिए